हेलो दोस्तों, इंपॉर्टेंट एनिमल स्पीसीज के इस तीसरे पार्ट में आप सबका स्वागत है। होप कि आपने फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट देख लिया होगा, और अगर नहीं देखा है तो I link पर बटन दिया हुआ है, उस पर क्लिक करके आप फर्स्ट और सेकंड पार्ट ज़रूर कर लें। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हर साल यूपीएससी और भी बहुत सारे एग्जाम्स में इससे क्वेश्चंस लगातार पूछे जाते रहते हैं। तो चलिए थर्ड पार्ट शुरू करते हैं। तो नेक्स्ट स्पीसीज है इलेक्ट्रोरॉर्निस चेंगवांगी। इलेक्ट्रोरॉर्निस चेंगवांगी जो है वो एक्सटिंक्ट यानी कि विलुप्त हुई एक छोटी चिड़िया है जो कभी निन्यानवे मिलियन साल पहले पाई जाती थी और ये काफ़ी चर्चा में रही है। इसे पब्लिश किया है, इसकी स्टडी को पब्लिश किया है जर्नल करंट बायोलॉजी में इसको पब्लिश किया गया है। तो इस करंट बायोलॉजी के जर्नल में इस पर रिसर्च में पाया गया कि इसकी जो टो है यानी कि इसकी इसके जो पंजे हैं, ये पंजे बहुत बड़े, यानी आज तक किसी भी चिड़िया के इतने बड़े पंजे नहीं देखे गए। तो जो इसके अंदर जो सबसे खास बात है वो इलोंगेटेड टो है, यानी कि बहुत बड़े इसके पंजे पाए गए। और इसे खोजा गया 2014 में हुकवांग वैली म्यांमार में, यानी इसके फॉसिल को जो खोजा गया उसे म्यांमार में खोजा गया। माना जाता है कि ये जो इसके लंबे पैर पाए गए जो ये यूज करती रही होगी, कभी लकड़ियों के अंदर जो कीड़े छिपे रहते हैं या इसके जो शिकार छिपा रहता होगा, उस शिकार को पकड़ने में और लकड़ियों के बीच लकड़ियों को खोद कर उसमें से इंसेक्ट और अपने शिकारों को बाहर निकालने के लिए ये इन इलोंगेटेड टो यानी कि बड़े पंजों का यूज करती रही होगी, ऐसा मानना है वैज्ञानिकों का। नेक्स्ट स्पीसीज है लेसर फ्लोरिकन या ग्रेट इंडियन बस्टर्ड। तो लेसर फ्लोरिकन काफी चर्चा में रहा। क्यों चर्चा में रहा? क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने एक हाई पावर पावर्ड कमेटी को बनाया है और ये हाई पावर्ड कमेटी करेगी क्या? एक फ्रेम करेगी इमरजेंसी रिस्पांस प्लान को, किसके लिए? प्रोटेक्शन करने के लिए ग्रेट इंडियन बस्टर्ड या लेसर फ्लोरिकॉन को। तो लेसर फ्लोरिकॉन के प्रोटेक्शन के लिए इमरजेंसी प्लान को बनाने के लिए एक high powered committee Supreme Court of India ने बनाई है। लेसर फ्लोरिकॉन जो साइंटिफिक नेम है इसका सिफोटाइट्स इंडिकस है और ये पूरी इंडिया में पाया जाता है और ये आईयूसीएन की जो डेटा लिस्ट है उसमें इंडेंजर्ड है। इसका वेट जो है वो काफी कम होता है। इंडिया में जितनी भी ग्रेट इंडियन बस्टर्ड पाए जाते हैं इनमें सबसे जो छोटा होता है वो लेसर फ्लोरिकॉन है, जिसका वेट 500 से लेकर 750 ग्राम के करीब होता है। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड की बात करें तो इसका जो साइंटिफिक नेम है एडियोटिस निग्रीसेप्स है और इसका जो डिस्ट्रीब्यूशन है पाई जाती हैं वो मोस्टली जो है इंडिया में राजस्थान, गुजरात में पाए जाते हैं।
और थोड़ी सी इसकी पॉपुलेशन महाराष्ट्र में भी पाई जाती है, कर्नाटका में भी पाई जाती है, आंध्र प्रदेश में भी पाई जाती है। और याद रखिएगा बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, it is a state bird of Rajasthan, Rajasthan की ये स्टेट बर्ड है। कंजर्वेशन स्टेटस की बात की जाए तो इसे शेड्यूल वन में कंजर्व किया गया है Indian wild life protection act के, लिस्टेड है अपेंडिक्स वन ऑफ साइट्स में, रेड डेटा लिस्ट, उसमें क्रिटिकली इंडेंजर्ड में इसे शामिल किया गया है। नेक्स्ट स्पीसीज है क्लाउडेड लेपर्ड। क्लाउडेड लेपर्ड जो है वो काफी चर्चा में रहा क्योंकि अभी रिसेंट एक रिसर्च पेपर पब्लिश किया गया है और इस रिसर्च पेपर को पब्लिश किया है ट्वेंटी रिसर्चर्स ने मिलकर, और जिसमें पूरी दुनिया के रिसर्चर्स शामिल थे और उन्होंने रिसर्च किया था इसके हैबिटेट पर और माइग्रेशन कॉरिडोर्स पर, यानी कि जहां पर ये रहते हैं और कहां-कहां ये माइग्रेट करते हैं उस पर रिसर्च पेपर को पब्लिश किया गया। और इसमें पाया गया कि जो क्लाउडेड लेपर्ड हैं उनकी, उनको सिंगल स्पीसीज समझा जाता था, यानी कि वो एक ही स्पीसीज होती हैं, लेकिन अभी रिसेंटली माना गया है कि इसको दो स्पीसीज इसकी पाई जाती हैं। एक का नाम जो है वो है नियोफेलिस नेबुलोसी और ये मेनलैंड साउथ ईस्ट एशिया में, यानी साउथ ईस्ट एशिया में ये पाया जाता है। और दूसरी जो इसकी स्पीसीज है नियोफेलिस डीआरडी, और ये आइलैंड ऑफ सुमात्रा और बोर्नियो में, में ये पाया जाता है, यानी कि इंडोनेशिया में पाया जाता है। तो फिजिकल डिस्क्रिप्शन की अगर हम बात करें तो ये क्लाउड्स ऑन इट्स कोट, यानी कि इसके जो कोट यानी कि इसकी जो कवरी, मतलब इसकी जो खाल होती है उस पर छोटे-छोटे क्लाउड्स जैसे पैचेस होते हैं, जैसा कि आप लोग फोटो में देख रहे होंगे, काफी काला होता है और बीच-बीच में ये हल्के रंग का होता है। इस तरीके से बहुत सारे ऐसे पैचेस इनकी पूरी स्किन पर पाए जाते हैं, देखे जाते हैं। इनके छोटे लेग्स होते हैं, छोटे पैर होते हैं और यही वजह है कि ये बहुत तेजी से ट्रीज पर यानी कि पौधों पर चढ़ सकते हैं। पौधों पर चढ़ने की इनकी कैपेबिलिटी छोटे पांवों की वजह से बढ़ जाती है। वैसे हिस्टोरिकली अगर देखा जाए तो ये साउथ ईस्ट एशिया में Nepal, southern China, Thailand, Indonesia, Borneo में पाया जाता है। और इंडिया की अगर बात करें तो इंडिया में नॉर्थ ईस्ट इंडिया में यह पाया जाता है और साथ ही साथ वेस्ट बंगाल में ये पाया जाता है। और ये जो है याद रखिएगा स्टेट एनिमल है मेघालय का, मेघालय का स्टेट एनिमल है। लेकिन जो सबसे ज्यादा इसकी पॉपुलेशन पाई जाती है वो डंपा टाइगर रिजर्व में पाई जाती है, जो कि मिजोरम में है। तो मिजोरम में के डंपा टाइगर रिजर्व में सबसे ज्यादा पॉपुलेशन पाई जाती है इंडिया में, लेकिन स्टेट एनिमल है ये मेघालय का। कंजर्वेशन स्टेटस की बात करें तो ये वल्नरेबल है आईयूसीएन की रेड डेटा लिस्ट में। 2018 में इंडिया ने क्लाउडेड जो लेपर्ड्स हैं उन क्लाउडेड लेपर्ड्स को recovery programme for critically endangered species के अंदर शामिल किया, जिससे इसके इसके इस पर और भी रिसर्च किया जा सके और साथ ही साथ इसके कंजर्वेशन को और भी बढ़ावा मिल सके, इसके संरक्षण को और भी बढ़ावा मिल सके। नेक्स्ट स्पीसीज है ट्रैकेशियम अपटी। रिसर्चर ने अभी हाल ही में एक सांपों की नई स्पीसीज डिस्कवर की है जिसका नाम ट्रैकेशियम आपटी रखा है। ट्रैकेशियम आपटी को Teli valley wild life sanctuary जो कि अरुणाचल प्रदेश में मौजूद है वहां पर इसे खोजा गया है। और ये जो स्नेक है वो नॉन वेनमस है, मतलब कि ये जहरीला नहीं है और इसे कॉमनली स्लेंडर स्नेक के नाम से जाना जाता है। और इसकी सात स्पीसीज पाई जाती हैं और ये सातों स्पीसीज हिमालयन रीजन में पाई जाती हैं, इंडो बर्मा रीजन में पाई जाती हैं और इंडो चाइना रीजन में पाई जाती हैं। तो इंडो चाइना, इंडो बर्मा और हिमालयन रीजन में ये पाए जाते हैं। ट्रैकेशियम एप्टी जो है वो इसको जो नाम दिया गया है वो दीपक आप्टे के नाम पर इसका नाम दिया गया है, जो कि बहुत ही रिनाउंड मैरीन बायोलॉजिस्ट थे और डायरेक्टर थे बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी के, तो उन्हीं के नाम पर इसका नाम रखा गया है आप्टी। नेक्स्ट स्पीसीज है पेरेग्राइन फाल्कन। पेरेग्राइन फाल्कन के बारे में अभी स्टडी हुई है, एक बहुत रिसर्च हुआ है जिसे जर्नल ऑफ एक्सपेरिमेंटल बायोलॉजी में छापा गया है। तो इसमें इस रिसर्च का कहना है कि पेरेग्राइन फाल्कन जो है अभी तक की इस धरती पर जितने भी एनिमल पाए जाते हैं, जितने भी जानवर जंतु पाए जाते हैं, उनमें सबसे ज्यादा किसी की अगर आंखें तेज हैं तो वो पेरेग्राइन फाल्कन की हैं। माना जाता है पेरेग्राइन फाल्कन जो है वो उसकी जो आईज हैं वो लगभग 129 ब्लिंक्स पर सेकेंड करती हैं, जबकि अगर ह्यूमन की बात की जाए तो ह्यूमन मैक्सिमम 50 टू 60 ब्लिंक्स पर सेकेंड कर सकता है। और इसी वजह से किसी चीज को देखने की जो क्षमता होती है वो बढ़ जाती है। और अगर हम इसको आंखों से कंपेयर करें, ह्यूमन आंखों से कंपेयर करें, तो हमारी देखने की जो क्षमता होती है उससे लगभग आठ गुना ज्यादा देखने की क्षमता पेरेग्राइन फाल्कन में होती है। पेरेग्राइन फाल्कन का के बारे में कहना है वैज्ञानिकों का कि अगर तीन मील दूर अगर एक छोटा सा कीड़ा, एक एवरेज प्रे, एक एवरेज शिकार अगर बैठा है तो तीन मील दूर से ये चीजों को, अपने शिकार को देखने की क्षमता रखती है। इसका साइंटिफिक नेम फाल्को पेरेग्रिनस है और इसका कॉमन नेम जो है पेरेग्राइन फाल्कन है। पेरेग्राइन फैमिली का है ये और ये जो है वो बहुत जगहों पर पाया जाता है, पूरी दुनिया में कई जगहों पर ये पाया जाता है। इसकी खास बात और है इसकी स्पीड। तो पेरेग्राइन जो फॉल्कन होता है उसकी स्पीड जब ये अपने शिकार पर हमला करता है तो इसकी मैक्सिमम स्पीड जो है वो लगभग 320 किलोमीटर पर आवर के करीब हो सकती है, यानी 200 मील प्रति घंटे की रफ्तार से ये किसी अपने शिकार पर हमला करता है। और ये स्टीप डाइव लेता है, यानी सीधे आसमान से बहुत तेजी से स्टीप डाइव लेते हुए अपने शिकार पर झपट्टा मारता है और पलक झपकते ही अपने शिकार को कैप्चर कर लेता है। तो एक तो इसकी देखने की क्षमता बहुत ज़बरदस्त है, लगभग तीन मील दूर से ये अपने शिकार को देख लेता है, और दूसरा शिकार पर जो हमला बोलता है वो लगभग 320 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से बोलता है, जो कि किसी भी जानवर पे, जानवर में अभी तक नोन जितने भी जानवर हैं उनकी इतनी फास्ट स्पीड नहीं है, ना देखने की और ना ही हमला करने की। रेंज इसकी बात की जाए कहाँ पे पाया जाता है, मैंने जैसा बताया कि पृथ्वी पे हर जगह पाया जाता है और सिर्फ एक्सट्रीम पोलर रीजन्स जो होते हैं उन वहां पर नहीं पाया जाता। बहुत हाई माउंटेन यानी जो ठंडी जगह होती है वहां पर ये नहीं मान पाया जाता है और ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में भी नहीं पाया जाता। iucn red list में जो इसका स्टेटस है वो लीस्ट कंसर्न है, यानी काफी बहुतायत मात्रा में अभी पाया जाता है, इस पर बहुत ज्यादा चिंता नहीं है। नेक्स्ट स्पीसीज जो आती है वो है white bellbird. According to researcher, जो अभी अभी शोध हुए हैं, जो रिसर्च हुआ उसके हिसाब से व्हाइट बेलबर्ड जो है वो दुनिया की सबसे तेज आवाज वाली चिड़िया है, और ये भी अगर कहा जाए तो ये दुनिया के सबसे तेज आवाज वाला जानवर भी है, सबसे तेज आवाज ये निकालने वाला जानवर है। ये जब अपने, ये जब बोलती है या चिल्लाती है तो लगभग इसकी जो कैपेसिटी है, जो इसकी आवाज़ की क्षमता है, वो 125 डेसिबल के करीब हो जाती है। इतना आपको पता ही होगा कि डेसिबल जो है वो आवाज़ की जो लाउडनेस है उसको नापने का एक, एक तरीका है। तो 125 डेसिबल के करीब हो जाती है, जो कि मानव की जो क्षमता है, मानव की क्षमता तो आ, सुनने की काफ़ी होती है, लेकिन 85 डेसिबल से अगर ज़्यादा मानव सुनता है तो वो नॉइस पॉल्यूशन के अंदर कंसीडर किया जाता है, यानी कि हमारे नर्वस सिस्टम को, हमारे ब्रेन को आ, को वो एक तरीके से नुकसान पहुंचा सकता है, टेम्परेरी या परमानेंट डैमेज कर सकता है, हमारे कान को डैमेज कर सकता है अगर पचासी डेसिबल से ऊंची आवाज़ है तो। तो हमारी जो सुनने की मैक्सिमम जो एक सामान्य क्षमता होती है वो पचासी डेसिबल के करीब होती है, जबकि इसकी जो है वो 125 डेसिबल के करीब है। इससे पहले जो प्रीवियस रिकॉर्ड रहा है सबसे तेज बोलने वाली बर्ड का, वो है स्क्रीमिंग फिया का। ये भी एक चिड़िया थी जिसकी बोलने की आवाज़ लगभग माना जाता है 115 डेसिबल के करीब यह इसकी आवाज़ हो जाती थी, तो इसकी भी क्षमता काफ़ी थी, लेकिन सबसे ज़्यादा अभी व्हाइट बेलबर्ड है। साइंटिफिक नेम इसका है प्रोक्नियस अल्बस और आईयूसीएन स्टेटस में लीस्ट कंसर्न है। और इसका जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है यानी कहाँ पाई जाती है, तो ये कोटिनगेडी फैमिली की है और ये गिनिया के फॉरेस्ट में और वेनेजुएला, वेनेजुएला और ब्राजीलियन स्टेट ऑफ पारा में भी पाई जाती है। नेक्स्ट स्पीसीज है सहारन सिल्वर एंट। रिसर्चर का दावा है कि सहारन जो सिल्वर एंट होती है, है जिसे साइंटिफिक कैटाग्लिफिस बॉम्बीसीना कहते हैं और ये जो है सहारा डेजर्ट में पाई जाती है। तो वैज्ञानिकों का मानना है कि ये लगभग 855 मिलीमीटर प्रति सेकंड, यानी कि इसकी जो स्पीड है, चलने की जो स्पीड है 855 मिलीमीटर प्रति सेकंड है, जबकि ये बहुत छोटी होती है। तो अपनी जो साइज है उस साइज के हिसाब से ये 108 गुना ज्यादा अपनी बॉडी जो इसकी उसका साइज है उससे लगभग 108 गुना ज्यादा दूरी तय कर लेती है एक सेकंड के अंदर। ऐसा इस वजह से कर पाती है क्योंकि इसके पैरों पर विशेष तरीके के अपेंडेजेस होते हैं और ये अपेंडेजेस जो होते हैं वो उन्हीं पर ये तैरती हुई चलती है, मूव करती है, यानी कि एक तरीके से कह सकते हैं स्विंग करती है, ठीक है, लटकती हुई चलती है। इन अपेंडेजेस का सहारा लेकर ये स्विंग करते हुए आगे बढ़ती है और इसी वजह से ये मैक्सिमम स्पीड 1300 mm पर सेकेंड के करीब पा सकती है। नेक्स्ट स्पीसीज है ग्रेट वन हॉर्न राइनोसेरस, इसे इंडियन राइनो भी कहते हैं। ये काफी चर्चा में रहा क्योंकि इस पे इस पे जो चर्चा की बात है वो ये है कि स्पेशल राइनो प्रोटेक्शन फोर्स को इस्टेब्लिश किया गया है। ये स्पेशल राइनो प्रोटेक्शन फोर्स जो है वो जो इसका एनिमल बिहेवियर है, यानी कि राइनो का जो बिहेवियर है, व्यवहार है, उसको समझने में मदद करेगी। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, पोचर्स मतलब शिकारियों से लड़ेगी जो इनका शिकार इलीगल तरीके से करते हैं। और इस स्पेशल राइनो प्रोटेक्शन फोर्स को काजीरंगा नेशनल पार्क में ट्रेन किया गया है और ये दोनों सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों का इनिशिएटिव है। इस फोर्स को बनाने का काम 2015 से शुरू किया गया और ये रिकमेंडेशन थी नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी की, जिस जो जिसके रिकमेंडेशन से इस फोर्स को बनाया गया। इंडियन राइनो की बात की जाए तो इंडियन वन हॉर्न राइनो जो है वो सबसे बड़ा राइनो है, सबसे बड़ा गैंडा है पूरे राइनो स्पीसीज का, और ये नेपाल, भूटान, पाकिस्तान और इंडिया में पाया जाता है। इंडिया में लगभग 2200 राइनो पाए जाते हैं और लगभग ये 85% है जितने भी राइनो पूरे हर जगह पे पाए जाते हैं उनका 85% सिर्फ भारत में पाया जाता है, जिनकी संख्या लगभग 2200 है। राइनो इंडिया में अगर देखा जाए तो उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में याद रखिएगा कि दुधवा नेशनल पार्क में इन्हें इंट्रोड्यूस किया गया है, तो दुधवा नेशनल पार्क में, साथ ही साथ वेस्ट बंगाल में और आसाम में ये पाए जाते हैं। अगर वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड की के डेटा 2012 की बात करें तो आसाम में इक्यानवे प्रतिशत टोटल राइनो पॉपुलेशन इंडिया की रहती है और जिसमें मोस्टली जो है वो काजीरंगा नेशनल पार्क में मौजूद है और दूसरी जो है वो पोबितारा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में मौजूद है। पोबितारा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को अभी हम मैंने हाल ही में विजिट किया था और उसका मैं एक ब्लॉग एक वीडियो में बनाकर आप लोगों को अपने दूसरे चैनल डॉक्टर सलीम व्लॉग्स पर मैं डालूंगा, तो आप उसे देखिएगा। तो यहाँ को मैंने रिसेंटली विजिट किया था, वहाँ पे गैंडों को, राइनो को मैंने देखा था। आईयूसीएन की अगर बात की जाए तो ये वल्नरेबल है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में शेड्यूल वन में रखा गया है और इसका जो थ्रेट है वो पोचिंग है, हैबिटेट डिस्ट्रक्शन है, यानी इनके घरों का जहाँ पर ये रहते हैं, जिन जंगलों में रहते हैं उनका नाश किया जा रहा है। फ्लडिंग है, हर साल जो है आसाम और बिहार में जो आने वाली बाढ़ है वो बहुत सारे राइनो की जान ले लेती है। इंडियन राइनो जो है वो इसके हॉर्न के लिए जो एक सींग इसकी नाक पर होती है वह उसके लिए इसको पोच किया जाता है, इसका शिकार किया जाता है। नेक्स्ट स्पीसीज स्नो लेपर्ड है। स्नो लेपर्ड जो है वो काफ़ी चर्चा में रही क्योंकि यूनियन एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री ने snow leopard population assessment in India SLPI को जारी किया है, यानी इसकी पॉपुलेशन का एस्टिमेशन किया है और इसको जारी किया गया है GSLEP पे, यानी global snow leopard and ecosystem programme की मीटिंग में इसको इस असेसमेंट को जारी किया गया है, इस पॉपुलेशन का जो डेटा है उसको जारी किया गया है। Global snow leopard and ecosystem programme क्या है इसे जान लेते हैं। तो ये एक इंटर गवर्नमेंट अलायंस है 12 स्नो लेपर्ड रेंज कंट्रीज का, जहां जहां पे ये लेपर्ड स्नो लेपर्ड पाए जाते हैं। कौन कौन से ये बारह देश हैं जहां पर स्नो लेपर्ड पाए जाते हैं? अफगानिस्तान, भूटान, चाइना, इंडिया, साथ ही साथ Kazakhstan, Kyrgyz Republic, Mongolia, Nepal, Pakistan, Pakistan, Russia Federation, Tajikistan और उज्बेकिस्तान। इन बारह कंट्रियों में सारी पॉपुलेशन जो है वो स्नो लेपर्ड की पाई जाती है। और जो snow leopard population estimation India में किया गया है ये wild life institute of India के थ्रू किया गया है। साथ ही साथ nature conservation foundation, GSLP committee, global tiger initiative council, world wild wild fund for nature, world bank, global tiger forum और वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन ट्रस्ट, इन सब ने मिलकर इस एस्टिमेशन को किया है। नेशनल लेवल का जो पॉपुलेशन एस्टिमेशन है वो इससे पहले टाइगर पर, राइनो पर और एलिफेंट पर किया जाता रहा है और ये चौथा जानवर स्नो लेपर्ड हो गया है जिस पर इस तरीके का पॉपुलेशन एस्टिमेशन किया गया है। अगर हम SLPAI का डॉक्यूमेंट की बात माने तो माना जाता है कि हम लोग जो ये टोटल पॉपुलेशन या इस तरीके का एस्टिमेशन जो करते हैं वो सिर्फ स्नो लेपर्ड के दो प्रतिशत हैबिटेट पर ही कर पाते हैं, जहाँ पर दो प्रतिशत जहाँ पर ये रहता है उसके दो ही प्रतिशत भाग पे कर पाते हैं, क्योंकि ये काफ़ी ऊंचाई पर रहता है, काफ़ी बर्फीली जगहों पर रहता है, तो वहाँ पर एस्टिमेशन कर पाना आसान नहीं होता। अगर स्नो लेपर्ड की बात करें तो इसे वल्नरेबल के अंतर्गत रखा गया है आईयूसीएन की रेड डेटा लिस्ट में और भारत के भारत के वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 में शेड्यूल वन में इसे रखा गया है। और साइट्स के जो convention on international trade in endangered species के साइट्स का जो प्रोग्राम है उसमें अपेंडिक्स वन में रखा गया है और कन्वेंशन ऑन माइग्रेटरी स्पीसीज में इसको अपेंडिक्स वन में रखा गया है। भारत की अगर बात की जाए तो ये ज़्यादातर हिमालयन रीजन में पाया जाता है या ट्रांस हिमालयन रीजन में पाया जाता है। एलिवेशन यानी काफ़ी ऊंचाई पर लगभग 3000 मीटर से 5400 मीटर की ऊंचाई पर पाया जाता है और लगभग एक लाख स्क्वायर किलोमीटर में ये पाया जाता है। जम्मू एंड कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश जैसे जैसे राज्यों में ये का, काफ़ी पाया जाता है। थ्रेट जो हैं इसके हैबिटेट फ्रेगमेंटेशन यानी इसके जो रहने वाली जगह है उनमें अब धीरे धीरे वो ख़त्म होती चली जा रही हैं। इलीगल किलिंग इसकी की जाती है, इसकी पोचिंग की जाती है इसके फर के लिए और इसकी बोन्स के लिए, क्लॉस के लिए इसकी इलीगल किलिंग की जाती है, पोचिंग की जाती है और साथ ही साथ लोकल्स के द्वारा अटैक किया जाता है। कभी कभी इंसानों की रिहायशी जगहों पर घुस जाता है तो वहाँ पर लोग इसे, लोकल्स इसे मार देते हैं। नेक्स्ट स्पीसीज है अड्राटिक्लिड बोलाफा। तो लंदन की नेचुरल हिस्ट्री म्यूजियम में डिस्क्राइब किया गया है कि एड्राटिक्लिड बोलाफा जो है वो नई स्पीसीज है स्टीगोसॉरस की और ये एक सौ अड़सठ मिलियन ईयर पहले पाया जाता था, यानी एक तरीके का ये डायनासोर है और अभी तक सबसे पुराना मेंबर है इस, इस स्टेगोसोरस फैमिली का, जो सबसे पुराना मेंबर है वो इसे एड्राटिक्लिड बोलाफा को ही माना जा रहा है। और इसके बारे में खास बात यह है कि फर्स्ट स्टेगोसोरस है जो कि नॉर्थ अफ्रीका में पाया गया है। इसके जो रिमेन्स हैं वो डिस्कवर किए गए Middle Atlas mountain of Morocco, Atlas mountain Morocco में इसको किया गया है और ये क्लोजेस्ट रिलेटिव है यूरोपियन स्टेगोसोरस डसेंट्यूरियस का। क्लाउन फिश, क्लाउन फिश का नाम आपने सुना ही होगा। क्लाउन फिश के बारे में नई खबर ये है कि क्लाउन फिश अभी रिसर्च के में पाया गया है कि क्लाउन फिश जो है वो चेंजिंग ENVIRONMENT के साथ यानी कि अपने आसपास बदलते हुए वातावरण के साथ बहुत तेज़ी से अडेप्ट नहीं कर पाती, जैसा कि और सारे जानवर कर लेते हैं और सारे जीव जंतु कर लेते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जेनेटिक कैपेसिटी यानी इसके अंदर वो जीन्स नहीं पाए जाते जो कि ENVIRONMENT के चेंज को अडेप्ट कर पाएँ। तो जेनेटिक कैपेसिटी कम होने की वजह से ऐसा होता है कि ये अपने ENVIRONMENT के हिसाब से चेंज नहीं हो पाते। क्लाउन फिश जो है वो पोमासेंट्रिडी फैमिली का मेंबर है और ये काफ़ी पॉपुलर है। इसकी 28 स्पीसीज पाई जाती हैं जिसमें सबसे कॉमन है कॉमन क्लाउन फिश और ये काफ़ी मशहूर रही। एक मूवी आई थी फाइंडिंग नीमो, उस फाइंडिंग नीमो में इसको काफ़ी अच्छे से दिखाया गया था, इस पर ही पूरी फिल्म बनाई गई थी, तो उसमें उसमें ये काफ़ी पॉपुलर हुई थी। इसका डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल एरियाज में रहता है, पैसिफिक ओशियन में, इंडियन ओशियन में पाई जाती है और काफ़ी पापिया पापुआ न्यू गिनी में भी ये पाई जाती है। और क्लाउन फिश जो होती है वो सी एनिमोन सी एनिमोन के साथ सिम्बियोटिक बॉन्ड बनाकर रहती है, यानी कि सहभागिता करके रहती है। सी एनिमोन को ये किसी बाहरी जो भी मछलियाँ होती हैं, बड़ी मछलियों से ये बचाती है और बदले में ये सी एनिमोन के साथ में रहती है और साथ ही साथ सी एनिमोन जो है से ये भोजन भी प्राप्त करती है।
नेक्स्ट स्पीसीज है swamp wallaby. Swamp wallaby National Academy of Science researcher ने रिपोर्ट किया है कि स्वैम्प वैलाबे एक मार्सुपियल एनिमल है। मार्सुपियल वो एनिमल्स होते हैं जो कंगारू प्रजाति के होते हैं। तो इनके बारे में जो खास बात पता की है कि ये अपनी जिंदगी में हमेशा प्रेग्नेंट रह सकते हैं और एक मात्र ऐसे जानवर हैं जो कि हमेशा प्रेग्नेंट रह सकते हैं, हमेशा गर्भ धारण कर सकते हैं। अब इसका क्या मतलब हुआ, हम ऐसे तो सारे जानवर ही गर्भ धारण हमेशा कर सकते हैं, लेकिन खास बात यह है कि जब कोई भी जानवर गर्भ धारण कर लेता है तो उसके दौरान गर्भ धारण नहीं कर सकता है। यानी अगर उसके गर्भ में कोई भी उसका बच्चा पल रहा होता है उसके दौरान वो गर्भधारण नहीं कर सकता। लेकिन स्वैम्प वैलाबे एकमात्र जानवर इस दुनिया का है जिसके बारे में रिसर्च किया गया है कि ये गर्भधारण, अगर इसकी गर्भ, गर्भ में बच्चा मौजूद है उसके बावजूद भी ये गर्भ, नया गर्भ धारण कर सकता है। और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इसमें दो यूट्रस पाए जाते हैं, दो यूट्रस इसके अंदर मौजूद होते हैं और एक यूट्रस में जब ये प्रेग्नेंट होता है तो उसके अंदर ऑलरेडी बच्चा पल रहा होता है और अगर उसी दौरान अगर इसने सेक्सुअल कांटेक्ट अपने पार्टनर के साथ किया तो दूसरे यूट्रस में भी दूसरा बच्चा आ सकता है और उसके अंदर दौरान ये प्रेग्नेंट हो सकता है। इस सारी इंपॉर्टेंट स्पीसीज को मैंने तीन पार्ट में डिस्कस कर दिया है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट सीरीज है ये। और इसी तरीके की और कौन सी सीरीज आप चाहते हैं आप जरूर कमेंट बॉक्स में बताएं, और ये सीरीज आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। Thank you so much.